नमस्कार, आप देख रहे हैं Eastern Sky Media समाचार बुलेटिन के साथ मैं हूं स्वाति ढल। पूर्वोत्तर राज्यों के विकास के लिए केंद्र सरकार बानवे हजार करोड़ रुपए खर्च करेगी। पूर्वोत्तर क्षेत्र के मुख्यमंत्रियों की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका ऐलान किया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूर्वोत्तर राज्यों के विकास के लिए कितने गंभीर हैं, ये एक बार फिर से सामने आया है पूर्वोत्तर क्षेत्र के मुख्यमंत्रियों की एक बैठक में, जहां पीएम ने ऐलान किया है कि केंद्र सरकार पूर्वोत्तर विकास के लिए बानवे हजार करोड़ रुपए खर्च करेगी, जिनमें राजमार्गों का निर्माण और रेल नेटवर्क का विकास शामिल है। इस बैठक में नागालैंड, Sikkim और Tripura के मुख्यमंत्रियों और मिजोरम के वित्त मंत्री ने हिस्सा लिया था, जबकि कांग्रेस शासित Assam, मेघालय, Manipur, Arunachal Pradesh और मिजोरम के मुख्यमंत्री नहीं आए थे। बैठक में मोदी ने इस क्षेत्र का तीव्र और टिकाऊ विकास सुनिश्चित करने का अपनी सरकार का निश्चय प्रकट किया। बताया जा रहा है कि सड़क विकास कार्यक्रम के तहत Arunachal Pradesh से गुजरने वाले राजमार्ग के विकास और सभी जिला मुख्यालयों को दो लेन वाले राजमार्गों से जोड़ने के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए खर्च करने का प्रस्ताव है। वहीं सत्तावन हजार करोड़ रुपए की लागत से रेलवे के बुनियादी नेटवर्क को मजबूत बनाने के अलावा नया रेल नेटवर्क विकसित किया जा रहा है।
Manipur में इनर लाइन परमिट को लेकर मचे बवाल पर राज्य सरकार ने एक दिन की विशेष असेंबली लगाई थी, जिसमें यह फैसला लिया गया कि आईएलपी पर नया बिल तीन महीने के बाद लाया जाएगा। राज्य सरकार के इस फैसले से नाराज महिला विक्रेताओं ने Imphal में बड़े पैमाने पर प्रदर्शन किया।
Manipur में आईएलपी बिल पर आए राज्य सरकार के फैसले के बाद महिला विक्रेताओं का गुस्सा फूट पड़ा और उन्होंने Imphal की सड़कों पर जमकर हंगामा किया। दरअसल पिछले काफी वक्त से इनर लाइन परमिट की मांग को लेकर पूरे राज्य में धरना प्रदर्शन का दौर जारी था, जिसके मद्देनजर बुधवार को राज्य सरकार ने इनर लाइन परमिट बिल पर चर्चा के लिए एक दिन की विशेष असेंबली लगाई थी, जिसमें यह फैसला लिया गया था कि आईएलपी पर नया बिल तीन महीने के बाद ही लाया जाएगा। जैसे ही ये फैसला बाहर आया, महिला विक्रेताओं का गुस्सा भड़क गया और 200 से ज्यादा महिलाएं नारेबाजी करते हुए विधानसभा की ओर बढ़ने लगी, लेकिन उससे पहले ही पुलिस ने महिला प्रदर्शनकारियों को रोक लिया। इस दौरान पुलिस और महिलाओं के बीच टकराव भी हुआ। बता दें कि इन महिला प्रदर्शनकारियों की ये मांग है कि जल्द से जल्द इस बिल को पास किया जाए। पिछले दिनों पुलिस कार्रवाई के दौरान जिस 16 साल के बच्चे की मौत हुई थी, उसके दोषी पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए।
दिल्ली में आयोजित गोरखा समुदाय के एक सम्मेलन में उन सभी युवाओं को सम्मानित किया गया, जिन्होंने नेपाल में आए भूकंप के बाद वहां के लोगों की मदद का बीड़ा उठाया था।
Hope and Humanity, All Manipur Gorkha Students Union और होर्नबिल एक्सप्रेस ने मिलकर एक टीम बनाई थी। इस टीम ने जो काम किया वो बेहद ही सराहनीय है। नेपाल में आए उस विनाशकारी भूकंप के बाद सिकरी घयांग नाम की एक जगह पूरी तरह से तबाह हो गई थी। कुदरत के इस कहर ने लोगों से उनके आशियाने छीन लिए थे, लेकिन इस टीम ने मिलकर वहां के करीब 40 घरों को फिर से खड़ा कर दिया और लोगों को बेघर होने से बचा लिया। इसी सराहनीय काम के लिए युवाओं को गोरखा समुदाय के कार्यक्रम के दौरान सम्मानित किया गया। Delhi Police में nodal officer for North East People IPS Robin Hibu ने इन युवाओं को उनके निस्वार्थ काम के लिए सम्मानित किया। इस दौरान सभी ने नेपाल के अपने अनुभवों को साझा किया, साथ ही लोगों ने डोनेशन के लिए भी आग्रह किया ताकि और भी घरों के निर्माण कार्यों को पूरा किया जा सके।
खबरों के इस अंक में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।